अस्सलाम अलेकुम टू अलेकुम टू अलेकुम एक बाफ फिर लेन आने यूट्यूब चैनल पे आप रोगो का मुस्ट विलकम तो अरकान में आज हम लोगे एक नया टॉपिक पढ़ेंगे जिसका नाम है यूमन एलिमेंट्स एंड मौडरन कॉंसेप्ट आफ एलिमेंट्स यानि अनासिर इंसानिया और मौडरन कॉंसेप्ट आफ एलिमेंट्स यानि इस जदीद दौर में इस प्रिजेंट टाइम में कितने एलिमेंट्स आ चुके हैं खोजे जा चुके हैं उनका कॉंसेप्ट क्या है तो इन तमाम बातों पे आज हम लोग इस वीडियो में बात कर देंगे तो आईए शुरू करते हैं आज की वीडियो प्रेस दे बेल आइकन ओन दी यूट्यूब आप और नेवर मिस अनादर अपडेट तो शुरू करते हैं हम लोग हूमन एलिमेंट्स यानि अनासिर इंसानिया जो इंसान की बदन में जो अनासिर पाया जाते हैं उनके बारे में तो about 19 अफ अरकान participate into the elementary composition of human body यानि 19 ऐसे अरकान हैं जो बाहम मिलते हैं और basic composition जो बनाते हैं human body का इंसानी बदन का वो 19 elements ही हैं elementary का मतलब होता है मूल भूत basic आधार और composition of human body जो basic composition है जो cells है उनके cell का mass है cell की fluids है वो तमाम चीजों को 19 अरकान 19 elements ही आपस में मिलकर बनाते हैं तीक है अब आगे देखिए the six basic अनासिर oxygen, carbon, hydrogen, nitrogen, phosphorus and sulfur contribute to about 97.25% of the total cell mass यानि ये जो छे basic अनासिर है ये पूरी इंसानी बदन का 97 to 98% cell mass जो होता है उनको contribute करते हैं यानि जादा अत्तर हमारे बदन में कौन सी चीज़े पाई जाती है oxygen, carbon dioxide, hydrogen, nitrogen, phosphorus and sulfur इनी छे चीजों का जादा contribution होता है cell mass of living organism and provide the structural element of the protoplasm जो cell के protoplasm होते हैं जो cell mass होता है cell में जो fluids होती है उन सब के structure पे उनके composition पे ये छे elements ही depend करते हैं the metallic element including sodium, potassium, calcium, copper, zinc, selenium, silicon, molybdenum, fluorine, chlorine, iodine, magnees, cobalt, iron are considered to contribute about 2.75% of the cell देखें ये जो बकिया के metallic elements है वो बदन इनसान में सिर्फ 2-3% का ही जो cell mass या अपना contribution करते हैं पूरी बदन की cells को बनाने के लिए वो सिर्फ 2-3% है बाकि जो 6 elements है वो 97-98% तक contribute करते हैं तो ये overall सिर्फ 19 elements ही बदन इनसान में पाय जाते हैं और वैसे तो जदीद इस present time में बहुत सारे elements हैं जो periodic table आप पढ़ते हैं वो तमाम elements खोजे जा चुके हैं तो वो सारे बदन इनसान में नहीं पाय जाते हैं क्योंकि उसमें कई सारे elements जो होते हैं वो poisonous होते हैं कई सारे जो हमारी बदन को नहीं चाहिए देखिए elements को हम लोग कई category में पढ़ते हैं जैसे essential elements होते हैं जो जरूरी अनासिर कहलाते हैं कुछ non essential यानि गहर जरूरी अनासिर और कुछ micro, macro और trace elements कहलाते हैं तो इस तरीके की पूरी जो modern periodic table है उसमें तमाम elements जो मौजूद है वो अपनी chemical, physical properties के बिना पे अलग-अलग group में रखे जाते हैं ठीक है तो वो तो present time के हैं लेकिन जो main हमारा मुद्दा है जो बाते हैं वो हैं सिर्फ हमारे इंसान बदन में कौन से elements पाए जाते हैं उन पर तो ये 19 basic elements हैं जो पाए ही जाएंगे अब next point देखते हैं हम लोग while some of them provide structural elements to the protoplasm of the cell किसके बारे इंग बात हो रही है some of the elements जो हम लोगों ने पढ़ा 19 elements उन में से जो कुछ होते हैं वो protoplasm को structural provide करते हैं ठीक है अब protoplasm क्या है protoplasm कहलाता है living part of the cell जिसमें cytoplasm आते हैं nucleus आते हैं और other organs जो सारे होते हैं वो कहलाते हैं ठीक है तो उनको कुछ elements जो हम लोगों ने 19 पढ़ें वो structure point कराते हैं like trace element अब trace elements क्या चीज़ है trace elements हम उन्हें कहते हैं जो हमारी living tissue में या cell में या हमारे बदने इनसान में बहुत ही कम amount में पाय जाते हैं जिसमें iron, copper, molybdenum zinc वगरा ये तमाम elements आते हैं ठीक है तो इन्हें हम कहते है essential trace element जो ज़रूरी है लेकिन कम amount में होते हैं remain in their elemental or other forms तो जो elements हैं ये trace elements कुछ तो protoplasm का structure बना देते हैं और कुछ other forms में convert होकर या बनकर आपस में मिलकर hormones, enzyme, amino acid की form में बनकर cells को उसकी काम आते हैं ठीक है in the cell or in physiological system run through the help of body fluid and play their role in health and disease situation accordingly तो जो ये elements हैं वो हमारे physiological system यानि जो हमारे बन का एक normal तरीका है काम करने का उस पूरे निजाम में वो इخलात के जरिया यानि body fluids के जरिया बहते हैं हमारे जो उरूक हैं vessels नालिया हैं बदन की जिसमें खून दोरता है body fluids वो तमाम body fluids जो अपने उरूक में दोरते हैं तो उनके जरिया ये elements उसमें flow करते हैं and play their roles in health and disease situation accordingly और जैसे भी कोई मर्ज बदन में आ गया हो या normal कोई मर्ज नहीं है बदन सहत्याब है fit है तो उसमें ये elements अपने हिसाब से role play करते हैं ठीक है ये जदीद नजरिया के लिहाज से अनासिर की तक्सीम है कि कौन कौन से group में और कैसे चीजों को बाटा गया है तो आज के इस present time में ये तमाम अनासिर जो आप इस chart में देख रहे हैं ये खोजे जा चुके हैं ठीक है तो ये आप 11 और 12 की class में भी ये chemistry में और normal पढ़ते आए हैं कि ये तमाम group हैं और ये चीजे और कौन कौन से elements इनके chemical properties क्या होती है physical properties क्या होती है वो सब चीजे आप 11 इतना जानना है कि इन periodic table में से जो 19 elements है वही हमारे बदन इंसान में पाए जाते हैं और बकिया घैर जरूरी है इनकी जरूरत उतनी नहीं लेकिन आपको एक concept पता होने चाहिए कि total elements कितने आचुके हैं तो 100 से जादा 106-107 के आज-पास तकरीबन है ये अब next हम लोग पढ़ेंगे elements के कुछ specific forms या उनके chemical forms के बारे में तो युनानी थियोरी holds that the chemical properties of anasir depend upon their specific forms यानि युनानी थियोरी का कहना है कि जो chemical properties होती हैं किसी भी elements की तो chemical properties क्या होती हैं उनके atomic number उनकी density उनके boiling point उनके melting point ये तमाम चीज़ें उसमें आती हैं तो किसी भी elements का जो chemical properties है वो depend करता है उनके specific forms पे वो कैसे हैं या किस group के हैं या किस class के हैं उस periodic table पे क्योंकि group और class उनकी basis पे decide होता है उनके forms पे उनके काम पे उनके physical, chemical, biochemical properties पे ठीक है तो overall अगर बात करें तो युनानी थियोरी का कहना है कि जैसी chemical properties होगी elements की वो depend करती हैं उनके forms पे अगर specific forms particular substance के जो हैं अगर वो change हो जाएं उनका structure change हो जाए उन chemicals का तो उनके result में भी बदलावा जाएगा तो chemical and biochemical properties जो होती या physiological properties जो किसी elements की होती है काम करने की तो वो काम नहीं कर पाएंगे अगर उनके internal structure में changes आ जाएं तो वही चीज़ें यहां पर लिखे हुई है any change in its chemical form result a change in its chemical and thereby its biochemical and physiological properties यानि किसी भी elements की कोई chemical forms को अगर change हो रहा है तो उनके function में उनके काम में उनके properties में चाहें वो physical हों बायो chemical हों chemical हों उन सब चीज़ों में changes आ जाएगा चलिए अब एक नए point के बारे में बात करते है however it should be born in mind that when the ancient philosophers see anything warm हमाई दिमाग में एक बात आती है कि अगर जो हमारे पुराने कदीम अतिब्बा लोग थें वो कहते थे कि यह चीज़ गरम है the things is warm या cold ठंडी है या moist या dry कोई नम है या खुश्क है तो they generally refer to one of the following meanings तो यह following जो meaning हम पढ़ने वाले उन चीज़ों को वो refer करते थे यानि मानते थे कि ऐसा सामाने रूप से हो सकता है sometimes a thing which is called warm and cold is actually warm or cold अगर हम किसी चीज़ को कहते हैं यह गरम और ठंडी है तो हम जब उससे touch करते हैं when it is touch it feels actually warm and cold जब उससे छूते हैं तो लगता है कि हाँ यह चीज़ गरम है या यह चीज़ ठंडी है या कोई चीज़ है moist है तो हम छूते हैं तो पता चलता है कि यह नम है या तर है या कोई खुशक है सूखी चीज़ तो हमें वो feel होता है touch करने पर next point देखते हैं sometime a thing which is said to be warm or cold is not actually warm or cold and does not feel actually warm on touching तो क्या होता है कि कभी-कभी कोई चीज़ अगर कही जा रही है कि यह चीज़ गरम है या ठंडी है लेकिन जब हम उसे touch कहते हैं तो वो गरम या ठंडी नहीं होती ठीक है but it is potentially warm and cold लेकिन उसका potential जो होता है वो धंडा या गरम हो सकता है अब इस चीज़ को समझते है potentially क्या होती है when it enters into body जब हमारी बदन में वो चीज़ जाती है तो it produce heat यानि energy provide करती है या गर्मी या warm करती है हमारे body को और rises the temperature हमारे बदन की temperature को बढ़ा देती है या reduce the production of heat हमारे बदन की energy को reduce कर देती है और lower the body temperature यानि body को ठंडा करती है the similar case is with the moist and drying too और यही similar बात moist यानि नमी और dry यानि खुशकी के लिए भी मानी जाती है अपलाई होती है तो overall इस point का मतलब क्या हुआ पढ़ने का जो पिछले point से थोड़ा सा उलट है तो हम इसमें यह जान रहे है कि जो चीज हमने कहा कि यह warm और cold है ठीक है तो वो जरूरी ने कि touch करने पे feel हो वो जब हमारे बदन में जाती है तो उसका potential warm है वो उसका काम उसका function की body के temperature को कर गर्मी पैदा करती है या body के temperature को कम करके coldness या बरूदत पैदा करती है ठंडी पैदा करती है ठीक है same उसी तरह वो चीज़ जब हमारे बदन में दाखिल होती है तो मौस्त नमी पैदा करती है या खुश्की पैदा करती है तो इसका concept क्या है हम जब अपने इस यूनानी तरीके लाज में दवाइं इस्तमाल करते हैं जो मुफरत दवाइं हो तो उनका मिजाज होता है यानि वो गरम खुश्क होती है तर होती है ठीक है तो जो यूज करने पे हमारे body में जाकर वो उस चीज़ को बढ़ा देती है ठीक है अगर हम कोई चीज़ इस्तमाल कर रहे है जो गरम खुश्क हो, जो गर्मी भी पैदा करेगी, खुश्की भी पैदा करेगी, तो वो छूने में वो दवा गरम हो नहीं होगी, ठीक है, तो इस चीज को आपको समझना होगा, overall concept को, चलिए इस बात को एक example के तोर पर आपको समझाता हूँ, तो देखे, अगर आपको एक बॉल दे दिया जाए, उबला हुआ अंडा, और वो नॉर्मल ठंडा है, गरम नहीं है, ठीक है, आप चुब रहे हैं उसे, तो ठंडा है, वो काफी देर का उबाला हुआ है, ठीक है, आप उसे इस्तमाल करते हैं, अगर आप ज़्यादा अंडे इस्तमाल करें, तो लोग कह खाते हैं तो उसका जो potential है उसके जो काम करने का तरीका है वो उसकी जो तासीर है वो बदन में जाकर गर्मी पैदा करेगी ठीक है तो वही चीज हम यहां समझ रहे हैं उस elements के बारे में I hope कि आपको इस example से यह चीजें यह point समझ में आ गया होगा तो overall अरकान का यह chapter पूरा यहीं complete होता है बस एक चीज बची रह गई है कि वो जो अनासिर हैं जो elements हैं वो किसी disease में क्या role play करते हैं उनका नजरिया क्या है तो इस चीज को आप लोग अपने से पढ़ेंगे अब क्या चीज पढ़नी है वो मैं आपको बता दे रहा हूँ कि जितने भी elements हमने पढ़े हैं न कि फासफोरस, zinc, iron तो इनकी कमी और जाती से बदन पे कौन सी बीमारिया आती हैं अगर किसी बदन इनसान में iron बहुत जादा हो जाए तो क्या हो सकता है, iron की कमी हो जाए तो कौन सी बीमारिया सकती है, किसी में zinc अगर कम हो जाए तो क्या हो सकता है, तो इस तरीके की आपको जो elements मैंने बताए बदन इनसान के तो उनके बारे में आपको पढ़ना है अगर calcium के बारे इम बात की जाए तो calcium अगर जादा हो जाए तो इनसानी बदन में क्या हो सकता है और calcium की कमी हो जाए तो क्या हो सकता है तो एक एक elements के बारे में आपको मर्ज के लिहाज से वो चीजे पढ़नी है तो इस चीज को आप लोग कोशिस करिएगा कि आप लोग अपने से पढ़ें तो इससे जादा बेहतर होगा वरना मैं इसकी एक अलग वीडियो बना कर अपलोड कर दूँगा आप लोग उसे देख लें तो ओर आल 90% तक पूरा portion आरकान का खत्म हो चुका है और मैंने ज़्यादा तर portion English में इसलिए पढ़ाया कि जो 1st year के student है अभी नए नए admission लिया है तो उन्हें English ज़्यादा बेहतर आती है और या वो CBSC board ICSC board या UP board से जो भी पढ़के आएं तो उर्दू समझने में लिखने में बहुत प्राबलम होती है तो English में अगर आप concept समझ जाते हैं overall view समझ जाते हैं कि elements का क्या नजरिया है या हमारे बदन में क्या ये माइने रखते हैं तो आपको सारी चीज़ें समझ में आने लगती हैं पूरी picture आपकी clear हो जाती है तो आज की इस वीडियो में बस इतना है मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए इजाज़त दीजिए खुदा हाफिज़